Hello friend, welcome back to my channel. सभी पल्स पीड़ित और अदर चिटफंड कंपनी के निवेशक साथियों का हमारे स्टे न्यूज़ चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज जो हम बड़ी खबर लेकर आए दोस्तों, ये तीन कंपनियों से रिलेटेड है। या दोस्तों, इसमें Pacl India limited वो क्या है। दोस्तों, आपसे हमारा अनुरोध है कि अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ के साथ हमारी बेल आइकन का बटन दबाएँ और हमारी इस वीडियो को दोस्तों में शेयर करें अगर पसंद आए तो। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की बड़ी खबर। बड़ी खबर दैनिक भास्कर से है जो रायपुर से आई है। बारह घंटे पहले ही हमें चिटफंड कंपनी की न्यूज़ पर मिली थी। बड़ी खबर क्या है, चलिए शुरू करते हैं। चिटफंड धोखे में डूबा गांव, नवा रायपुर में लगी रसनी के 450 परिवारों में तीन सौ पचानवे को लाखों रुपया डूबे और किसी को एक पैसा वापस अभी नहीं मिला। तो दोस्तों ये आजकल जो यहाँ पर हालात बने हुए हैं 2011 और 12 से अभी तक यही हालात बने हुए हैं। और पूरी खबर क्या है, चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। राय रायपुर के जयस्तंभ चौक से 32 किलोमीटर दूर नवा रायपुर की सीमा से लगा नेशनल हाईवे पर बसा बड़ा गांव रसनी। साढ़े चार सौ परिवार की इस बस्ती में तीन सौ पचानवे से ज़्यादा परिवारों का खून पसीने की कमाई चिटफंड कंपनियों में डूब गई। किसी को एक हज़ार रुपया, किसी को दस हज़ार रुपया लगे थे और वो नहीं मिले। दोस्तों यहाँ पर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि चार सौ परिवारों का यहाँ पर यह गांव और तीन सौ पचानवे से ज़्यादा परिवार यहाँ जुड़े। तो दोस्तों आगे परिवार पाँच ही बचे, बाकी पूरा गांव तो यहाँ चिटफंड से पीड़ित है। जिंदगी ज़िंदगी भर की बचत गंवा चुके ग्रामीणों में अब पैसे वापसी की बेसब्री से इतनी ज़्यादा इंतज़ार है कि गांव में कहीं भी चिटफंड कंपनी सब सुनते हैं तो एक एक बुज़ुर्ग और घर की महिलाएं बाहर आ जाती हैं। अट्ठावन साल की कालंदी ध्रुव ठीक से खड़ी भी नहीं हो पाती थी, लेकिन चिटफंड का नाम सुनते ही घिसटती हुई घर की ड्योढ़ी I mean दरवाजे के बाहर आ गई और दुखड़ा सुनने लगी। एक लाख गंवा कर विश्वकर्मा दंपत्ति की चिटफंड सुनकर ठिठके और फिर पूछने लगे, हमने तो सब कुछ खो दिया, क्या पैसा मिलेगा? जी हाँ दोस्तों, ये हालात यहाँ पर बने हुए हैं रसनी गांव के। और रसनी गांव की बुज़ुर्ग महिला कालंदी ने बताया कि हमने अपना, दोस्तों यहाँ इन्होंने कुछ अपनी भाषा में बताया कि मैंने अपनी बेटी के लिए एक एक पाई यहाँ पर जमा की थी पल्स ग्रीन जैसी चिटफंड कंपनी में, लेकिन मेरा एक भी पैसा अभी तक मुझे नहीं मिला। सुना है कि कंपनी बंद हो गई। तो ऐसी एक महीना उनके सामने वाले मकान से निकल कर आई तो उन्होंने भी कहा कि मैं निर्मला विश्वकर्मा नाम है उनका, और वो अपनी पूरी रसीदों का बुलंदा लेकर, यानी कि जो भी उनके पास रसीदों और बॉन्ड्स वगैरह थे वो लेकर आई और दिखाने लगी, देखिए कितना पैसा जमा किया, एक एक पाई का हिसाब है। जहाँ दोस्तों उन सारी रसीदों और पर्चों का हिसाब उन्होंने समझाया, क्योंकि यहाँ पर दैनिक भास्कर का एक मतलब वहाँ पर प्रवक्ता गए हुए थे, तो उनके सामने ये सब बातें बताई गई। बुजुर्ग महिला एवं युवा बाहर आ गए और चिटफंड कंपनियों का रोना रोने लगे। उसी गली में रहने वाले औकार ध्रुव और आशीष ने बताया कि 2005 के बाद से यहाँ गरिमा और पल्स ग्रीन और एच बी एन कंपनी में पैसा जमा कराने की होड़ सी मच गई थी। उसी दौरान गांव से गुजरने वाले रोड पर फोर लेन करने का काम चालू किया। रोड किनारे मकान तोड़ा, रोड किनारे मकान तोड़े गए और उसके एवज में लोगों को मोटी रकम मिली। उस पैसे को लोगों ने मकान न बनाकर चिटफंड कंपनी में लगा दिए। तो दोस्तों ये हालात यहाँ पर है कि एक वहाँ पर सरकारी प्रक्रिया मत चली हो, कोई सरकारी काम चला जिसमें उन लोगों की ज़मीन जो है सरकारी उसमें आ गई और उन्हें जो वहाँ से मुआवजा मिला, यानी कि उनके मकान जो तोड़े गए या जो ज़मीन कब्ज़े में की गई सरकारी प्रोसीजर में, तो उसके बदले में उन्हें एक मोटी रकम वहाँ से मिली और उन्होंने यहाँ चिटफंड कंपनी में झोंक दी। तो दोस्तों चाय की दुकान हो या चौपाल हो, कहीं भी खड़े हो जाओ, लोगों लोग पूछते हैं, पूछने ही लगते हैं और कहने लगते हैं कि हमारा पैसा भी चिटफंड कंपनी में डूब गया। ग्राउंड रिपोर्ट के दौरान पंचायत दफ्तर पहुंची भास्कर टीम को वहां मौजूद अफसरों ने बताया कि यहां अस्सी फीसदी से ज़्यादा परिवार को चिटफंड कंपनियों ने ठगा। चाय की दुकान और चौपाल में बैठे लोगों से जैसे ही सवाल किया तो सभी भड़कने लगे और कहने लगे कि हमने भी अपना पैसा यहाँ पर लगाया, तुमने भी चिटफंड कंपनी में पैसा जमा किया, यानी कि उन्होंने सवाल किया तो इस सवाल पर वो भड़क गए और कहने लगे हमारा पैसा भी यहाँ लगा है, हम लोगों का पैसा डूब चुका, कम मिलेगा। ये सुनते ही न सिर्फ वो बल्कि आसपास मौजूद लोग कहने लगे हैं कि भाई साहब ये सब पैसा डूबा है। गांव की छोटी सी चाय की दुकान के बाहर खड़े दुधार बुधारू ने बताया कि क्या बताएं सर, हम सबके पैसे इसमें लगे हैं। तब तक रसीद देते, पॉलिसी का समय पूरा हुआ तो एजेंट घर आया नहीं और एक दिन आया और बोला कि आप लोगों का पैसा मिलने वाला है और सभी रसीद और कागजात वो लेकर चंपत हो गया। मतलब इनका कहना क्या ये है कि जब एजेंट ने देखा कि ये कंपनियां बंद हो गई या ये कंपनियों पर सरकारी यानी कि वो पड़ चुकी है घास, तो अब एजेंट अपने सबूत मिटाने के तौर पर उनको पैसा देने का लालच देकर उनसे डॉक्यूमेंट वगैरह जो भी उनके पास कंपनी के थे सब वापस ले लिए। तो दोस्तों रसनी इसलिए ख़ास है क्योंकि यहाँ पर तेलीबांधा थाने में रसनी गांव के पीड़ित की सबसे ज़्यादा शिकायतें हैं। थाना प्रभारी दुबे विनय दुबे ने बताया कि गाँव वाले जब पूछताछ के लिए आते हैं तो उन्हें देखकर नहीं लगता कि ये चार या पाँच लाख रुपए चिटफंड कंपनी में लगा चुके हैं। एच बी एन गरिमा और पल्स ग्रीन सहित दूसरी सभी बड़ी चिटफंड कंपनियों ने अपना ऑफिस तेलीबांधा करीम ड्राइव के आसपास ही खोला था। इस वजह से जब कंपनियां भागी तो पीड़ितों ने तेलीबांधा थाने में ही केस दर्ज कराया। तो दोस्तों ये थी आज की ये जो हमारे पास दैनिक भास्कर द्वारा एक खबर आई थी कि किस तरीके से गांव का गांव इसमें बर्बाद हो चुका है दोस्तों, जिसकी संख्या कुल 400 थी उस गांव के और उसमें तीन सौ पिचासी लोगों ने उसमें इन्वेस्ट किया। तो दोस्तों वहाँ पर कितना पैसा निवेशकों का फंसा हुआ है ये बताने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे कि किस तरीके से चिटफंड कंपनियों ने यहाँ पर गरीबों को बर्बाद कर दिया और सरकार इस तरफ कोई संज्ञान नहीं लेती, कोई इनकी गोद मीडिया में इन लोगों का जिक्र नहीं होता, जिनकी संख्या सभी निवेशकों की यानी कि पूरे भारतवर्ष की चिटफंड कंपनियों की अगर हम आपको संख्या बताएं तो लगभग 40 करोड़ से ज़्यादा यहाँ गरीब लोग परेशान हैं, जिनकी कोई सरकार में सुनी नहीं जा रही और प्रक्रिया के नाम पर इन लोगों को टहलाया जा रहा है। तो दोस्तों ऐसी न्यूज़ पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ के साथ हमारी बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि हमारे द्वारा बनाए गए हर एक लेटेस्ट वीडियो पहुंचे सबसे पहले आपके पास। तो दोस्तों मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए यूएस खान को दे ज़्यादा।